हेलो फ्रेंड्स, चलिए माता रानी के लिए बनाते हैं अष्टमी के लिए चुन्नी। तो ये मैं आपको लाल कलर के कपड़े से बनाकर दिखाऊँगी। आप अपनी पसंद का कोई भी कपड़ा ले सकती हैं। वैसे लाल कपड़ा माँ को बहुत पसंद आता है, तो इसीलिए हम लाल कलर की चुन्नी ही अष्टमी के लिए बनाएँगे। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस तरह का कोई कोई भी कपड़ा ले लें लाल कलर का। तो उसमें से हम चुन्नी बनाने के लिए देखिए इस तरह का पीस काट लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें से इस तरह का पीस काटा है। तो इसकी लंबाई और चौड़ाई मैं आपको बता देती हूँ। तो ये देखिए इसकी चौड़ाई मैंने ली है चार इंच और लंबाई मैंने इसकी बारह इंच ली है। और इसके चारों तरफ़ लगाने के लिए मैंने ये इस तरह की लेस ली है और इसमें हम इस तरह के मोती लगाएँगे। तो ये इस तरह का कपड़ा काट लेंगे और इसे चारों तरफ़ से फोल्ड करते हुए इस लेस को उसके ऊपर इस तरह से लगा देंगे। तो ये हम चारों तरफ़ से लगाएँगे। तो इसे हम चारों तरफ़ लगा लेंगे। तो इसके बाद हम इस तरह के मोती लगाएँगे। तो हम इस लेस को लगा लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से इस पे चारों तरफ़ लेस लगा ली है। तो अब हम इसमें मोती लगाएँगे। तो मोती हम वहाँ लगाएँगे जहाँ जहाँ पे हम मैंने जिस तरह से ये निशान लगाए हुए हैं, उसी तरह से हम इसमें मोती लगाएँगे। तो चलिए मैं आपको मोती लगा के दिखाती हूँ कि हमें मोती कैसे लगाने हैं। मोती लगाने के लिए हम पहले इस तरह से निशान लगा लेंगे। तो मोती लगाने में हमें आसानी होगी। तो ये देखिए, इस तरह से हम जहाँ जहाँ पर हमने निशान लगाए हुए हैं, वहीं वहीं पर हम मोती लगा देंगे। तो ये दे, देखिए मोती लगा के नीचे की तरफ़ से अच्छे से गांठ लगा लेंगे जिससे मोती हमारे निकले नहीं।
अगर आपके पास और भी कोई कलर के मोती हों तो आप वो लगा सकती हैं। तो यहाँ पे धागे को दो दो बार निकालें, जिससे मोती हमारे अच्छे से सिल जाए। तो ये देखिए, इसी तरह से हमें सारे मोती लगाने हैं। जहाँ जहाँ पर मैंने ये निशान लगाए हुए हैं, वहाँ वहाँ पर हम इस तरह से मोती लगा लेते हैं। तो मैं आपको लगाने के बाद दिखाती हूँ कि ये माता रानी की चुन्नी कैसी लगती है। ये देखिए, ये हमारी माता रानी की चुन्नी बनकर तैयार है। तो इस तरह से हम इसमें मोती लगा लेंगे। तो ये देखिए कितनी जल्दी बनके तैयार हुई है और देखने में भी बहुत सुंदर लग रही है। तो ये हम आठे पूजा के लिए माता रानी को उड़ाएँगे। तो अगर आपको हमारी माता रानी की चुन्नी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको माता रानी की चुन्नी कैसी लगी।